ओके, हेलो चैटर्स, मैं नेम इस जोईट एंड यो वाचिंग रसल चैटर। जोई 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 पर आज गेमिंग चैनल के उसको स्ट्रीम करने वाले रोईतबन गेमिंग चैनल आपको पता ही है तो सब्सक्राइब डिस्री बड़ी बात वैसे दूसरी बड़ी अनौंसमेंट है खैर इसको इस वीडियो के लिए रखते हैं पर डिस्रीप्शन में पहली वीडियो का लिंक है भाई आपके एंटरेंटमेंट के लिए कुछ बहुत ही तकड़ा इंतिजाम किया है बस आप लोग इस वीडियो को जाकर देख लेना बस आप सब समझ जाओगे बागी सारे जिम्मेदारी जो है हमारी है अब खेर साथ मैच ऑफिशल हो गया और यह चीज़ सभी को लग रहा है कि लीड करने वाली है अब देखो मेरी प्रिडिक्शन यहां पर यह कहती है कि देखो सेथ रॉलिंस को अगर प्रिपेर कर रहें सेजारो के साथ रसल मेने के मैच के लिए तो यहां पर कोई चांस बनता है नहीं कि शुष्चकेना कमोर है एस समयच में हारेंगे और कि यहां जाएंगे यह चांच जलूर है कि सेजारो इंटिफेरेंस करके थोड़ से दिक्कत खड़ी करें सेथ रॉलिंस के लिए भाट कि आप टना कि यह वह पितने यहां पर सेथ रॉलिंस को फेवर करते हैं नेक्स मैच की बात करते हैं जूकि हमको शेन मिक्मैन वर्स ब्राउन स्वर्मन की बीच देखने को मलेगा अब शुरुवात में पता नहीं क्यों डेबल व्ली ने अपनी वेबसाइट से इस मैच को गायब कर दिया था लेकिन डेबल व्ली इसको स्टिल अबिटाइस कर रहे ह हमने स्माइकडाउन के एपिसोड में देखा था कि डेबल व्ली इस मैच को फासलिं के लिए प्रमोट कर रही थी अब इस मैच में देखो क्या रिजल निकल सकता है यह मैच हमको रेसल मिने के अंदर फिर से देखने को मलेगा यह एक्सपक्टेड है तो आप लोग यही मान इस मैच को जीतने के लिए बट फिर भी इस मैच में ऐसा भी हो सकता है कि नो कॉंटेस्ट वगरा कुछ हो जाए और हमको रेसल मिने के लिए फिर से लटका दिये जाए नेक्स मैच आता है गाइस विमन्स टैक्टीम चैंपेंशिप के लिए नाया जैक्सन शेना बेजलर व अगला मैच आता है इंटर कॉंटेंटल चैंपेंशिप के लिए और भाई यह मैच बहुत ज्यादा मस्त होने वाला है बिगी वर्सिस अपोलो कुरूस की बीच में एक तो डबी डॉबली ने स्टोल नाया इतनी ज्यादा बड़िया बना दी और मतलब दोनों को देखके ल बनाना है तो क्यों नो भाई ग्रेंडे स्टेज अफ दम और में बनाया जाए तो इसलिए यहां पर जो मेरी प्रिडिक्शन है वो बिगी के लिए रही कि यहां पर अपनी इंटर कॉंटेंटल चैंपेंशिप को सकस्मिली डिफेंड कर सकते हैं और बाकी बैटिंग आट की वो कुछ करें इसके साथ अपने अपको फिर से रिवाइब करें तो इसलिए यहां पर अली के लिए मैच बहुत ही साथा इंपॉर्टेंट होने वाला है लेकिन यहां पर वही खानी आ जाते है कि यह वो बैच है वो फासलन पेपर वी के अंदर हो जो कि रहसे मेरे से ठीक इसके चांसे यूजरी कम होते हैं ऐसा मैं नहीं हो सकता लेकिन यूजरी कम होते हैं तो इसलिए यहां पर मेरी जो प्रेडिक्शन है वो रहेगी रिडल के लिए कि वो चैंपिन बनकर तो इस मैस से बाहर ही निकलेंगे मतलब शायद ही यहां पर कोई टाटल शेंज होगा लेकिन डेडलोबली सर्प्राइस करते हैं तो अच्छी बात होगी और बेटिंगोर्स की बात करें तो उनका भी यहां पर कुछ ऐसे ही कहना है अगर मैं इस में प्रेडिक्शन की बात करूभ इस मैच को प्रेडिक्ट निकर सकते हैं अख कुछ भी हो सकता है कुछ हो के रेंडि होटन जीचेंगे फिर कुछ करके ऐलेक्स जीच जीचान यह मतला के ऐसर पड़ता है फिन क्या आने से तो यहां पर भाई मैं तो पर जीतने का है, उतना ही चांस Alexa Bliss के जीतने का भी है, बाकि आप लोगों कुझे कॉमेंट करके बताने हैं कि आपको क्या लगता है इस मैच के अंदर, क्या लगता है कि Alexa Bliss जीतेंगी या फिच जीतेंगी Randy Oton, अगला मैच आता है Drew McIntyre vs. Sheamus के बीच में और यह होने वाला है, Stipulation के साथ, No Holds Barred Match, अब इस मैच को बचा आपको इसी तरीके से समझ सकते हों कि इस मैच के अंदर, आपको Brutality देखने को मिलेगी, Stipulation WWE ने डाल दिया, तो यहाँ पर, क्योंकि अगर यहाँ से जो बंदा, Drew McIntyre है, वो Russell Meena के अंदर, Bobby Lashley को चैलेंज कर रहा है, तो क्या पता है, यहाँ पर यह भी हो सकता है, यह बहुत ही, WWE के वासे stupid decision हो सकता है, कि Drew McIntyre इस मैच को हाट जाएं, Bobby Lashley के वज़े से, क्योंकि फिर उससे उनका momentum पूरा तूट जाएगा, लेकि फिर में को लगता नहीं कि अगर कोई बंदा, Russell Meena के main event में जा रहा तो, उ आसलिन पे-पर-वी के अंदर हराना सही रहेगा, शायद Bobby Lashley यहाँ पर चूल तो बहुत ज़्यादा करेंगे, लेकिन किसी तरीके से, Drew McIntyre जो है, और इस मैच के अंदर Drew McIntyre Shreemus को हरा देंगे, यहाँ पर कुछ लोग की expectation है, including थोड़ा सा रोहित, मैं भी, वससे इतन करेंगा, Drew McIntyre को, और betting odds की बात करेंगे, तो वहाँ पर यहाँ पर वो भी Drew McIntyre को फेवर करते है, और जो betting odds का difference है, वो भी काफियत तक जादा है, अब बात करते हैं, हम लोग Universal Championship के मैच की जुकी होने वाला Roman Reigns vs. Daniel Brand की बीच में, और इतना नहीं, यहाँ पर special guest enforcer होने वा क्यों इसके पीची reason है, इसके पीची reason यह है कि Roman Reigns को ही WWE के plans है कि वो WrestleMania 37 में Universal Champion बन कर जाएं, उसके बाद भली वो title हारें, लेकिन उससे पहले हारने का उनका जो chance है, वो काफी कम है, तो यह मेरे कहाल से एक predictable match ज़रू है, लेकिन फिर भी यहाँ पर edge की होने की वाज़े से ह हो सकता है, कुछ अलग scenario बन जाए, बहुत ही, बहुत ही, बहुत ही कम chance है कि Roman Reigns startle हारें, मतलब मेरी नज़रों में तो ऐसा नहीं होने वाला, WWE को बहुत बड़ा शॉक कर दे, तो यह अलग बात है, तो prediction यहाँ पर मेरी Roman Reigns के लिए रहेगी, और betting odds भी आपर कुछ ऐसे suggest कर हैं, लेकिन जो हमको बड़ी चीज़ आपर देखने को बन लेगे, कि Edge के यहाँ पर कुछ ऐसी involvement होगी, जिससे कि हमको Roman Reigns और Edge के बीच और गर्मा-गर्मी होती भी दिखाए दे कि यह तो भाइब लकुल ऑवेस हाई है, मैं देखने के लिए एक्साइड़ है, कि कि हमको इ दिखकते हो ना, तो मैच में काफी ज़्यादा स्में पॉस्पिलिटीज हैं और आप प्रिडिक नहीं कर सकते हैं, रिजर्फ भड़ी प्रिडिक कर सकते हो, लेकिन आगे और गया होने वाला है, उस सिंग के लिए तो डेफिनिल इस मैच को ट्यून करना ही पड़ेगा, बा